Namaskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल MedicalJankari में। दोस्तों आज के इस video में आपको जानकारी देने वाला हूँ Thyrocin 25 mcg की टैबलेट के bare mein। ये एक thyroid के लिए काफ़ी ज़्यादा उपयोग करने वाली दवाइयाँ हैं। इसको दोस्तों मैन्युफैक्चर करती है सिम्बायोसिस फार्मा, एक एथिकल कंपनी है। शेड्यूल एच के अंतर्गत ये दवाई देखने को मिलती है, जिसको यूज़ करने से पहले आपको प्रिस्क्रिप्शन या फिर डॉक्टर की सहायता की आवश्यकता पड़ सकती है। एक सौ तैंतीस रुपये का आपको देखने को मिल जाता है। ये आपको पचहत्तर M C G, hundred M C G और एक सौ पच्चीस M C G, eighty M C G में आपको अवेलेबल हो जाती है। मार्केट्स वगैरह या फिर मेडिकल स्टोर में प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से आपको देखने को मिल जाती है और मरीज़ पर डिपेंड करता है कि उनको कौन सी दवाइयाँ रिकमेंड करी जाती है, तब इसी हिसाब से ये बनी हुई होती है। दोस्तों कंप्लीट जानकारी इस video में आपको बताने वाला हूँ, क्या क्या इसके यूजेस हैं, क्या इसके साइड इफेक्ट है, thyroid के अलावा क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या आपको सावधान रखनी चाहिए और मात्रा इसकी क्या क्या होनी चाहिए, एक जनरल इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता देता हूँ। तो बने रहे हमारे इस video के साथ। video पसंद आए तो video को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी नई वीडियो आए तो आपसे उसका कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। कंटेंट की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें आपका थायरोक्सिन आता है, 25 mcg में आता है, अवेलेबल हो जाता है। ये बेसिकली thyroid हार्मोन्स के लिए होता है, बेसिकली काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है। ये दोस्तों करता क्या है, ये टैबलेट हार्मोन आधार उपापचय जो द्रव्य दर होते हैं, वेसल्स मेटाबॉलिक रेट होते हैं, उसको बढ़ा देता है या शर्करा प्रोटीन व वसा के उपापचय को बढ़ाती है। ये केंद्रीय तंत्र के विकास के बहुत अधिक महत्वपूर्ण होती है, जिसकी वजह से thyroid वगैरह कंट्रोल में रहता है। इसको उपयोग की बात करते हैं तो thyroid का पैपिलरी कैंसर के लिए उपयोग किया जाता है और gengha rog हो जाता है, not toxic ग्रोस्टर हो जाता है यानी घेंघा हो जाता है नॉर्मली कहते हैं, उस चीज़ में इसका यूज़ किया जा सकता है। हाइपोथायरॉयडिज्म के लिए उपयोग होता है। ये दोस्तों बच्चे और बड़ों में अधिकतर देखा गया है। इसके जो बेसिकली लक्षण होते हैं जैसे थकावट, वजन बढ़ना या ऐसे कुछ छोटे मोटे लक्षण देखने को मिल जाते हैं। अगर कुछ ऐसे सिम्टम्स आपको लंबे समय तक रहते हैं कि अचानक वेट बढ़ रहा है तो अपना thyroid टेस्ट का ज़रूर करवा लीजिएगा। इसमें दोस्तों होता क्या है, हाइपोथायरॉयडिज्म में इसमें thyroid ग्रंथि जो होती है पर्याप्त मात्रा में काम नहीं कर पाती है या जो हार्मोन होता है उसको उत्पादन सही से नहीं कर पाती है, स्लो हो जाती है, जिसकी वजह से गले में या फिर कुछ जो हमारी ग्रंथि होती है उसमें प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है। thyroid रोग का एक लक्षण देखने को मिल जाता है। ये इसको काफ़ी ज़्यादा उपयोग किया जाता है, डॉक्टर इसको रिकमेंड बहुत ज़्यादा करते हैं। ये डॉक्टर की आपको प्रिस्क्रिप्शन पे ही ये दवाइयाँ लेनी चाहिए। साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं तो घबराहट, कंपन, अधिक पसीना आना, चेहरा लाल हो जाना, सिरदर्द, अनिद्रा, हृदय गति अनियमितता, वजन कम होना, ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट इसके देखे जा सकते हैं। अगर लंबे समय तक रहते हैं तो डॉक्टर से कंसल्ट करके ही दवाइयों को बंद कर दीजिएगा। और दोस्तों कोई भी दवाई लेने के पहले अपने डॉक्टर से जानकारी ज़रूर लीजिएगा, तब जाके इसकी डोज वगैरह रिकमेंड होती है। नॉर्मली डोज होता है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव से ज़ीरो पॉइंट टू एम जी तक पर डे नाश्ते से पहले या फिर नाश्ते के बाद भी लिया जा सकता है। तो सावधानी की बात करते हैं तो गर्भावस्था हो या दुग्ध अवस्था हो, अगर आपको इससे कंटेंट से एलर्जी वगैरह है या फिर आपको कोई भी अदर कोई प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से जानकारी लेने के बाद ही इस दवाई का सेवन करना चाहिए।
दोस्तों डॉक्टर से कंसल्ट करें और डोज डॉक्टर से रिकमेंड ही लें। बच्चों में सावधानी से उपयोग करें और बिना जाँच के दवाई कभी भी मत लीजिएगा, क्योंकि कभी कभी होता है कि वजन बढ़ना हमारा किसी और से भी हो सकता है, थकावट भी किसी और प्रॉब्लम से भी देखी जा सकती है। आपको कोई भी मिशन गाइड नहीं करना चाहिए, किसी के बहकावे में नहीं आना चाहिए। आपको अपना थायराइड वगैरह टेस्ट करा सकते हैं, चार से साढ़े चार सौ, पाँच सौ रुपये में हो जाता है, ईजिली आप कहीं से भी करवा सकते हैं। तो बस दोस्तों ये था कुछ Thyrocin 25 mg के बारे में कम्प्लीटली जानकारी। कुछ डाउट रहेगा तो मुझे कमेंट में ज़रूरत होगा, या फिर आप मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पे पर्सनली मैसेज भी कर सकते हैं। तो बस दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो में कोई अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। तो मिलता है नए वीडियो के साथ। Okay bye, tata and thank you for watching.